ABP News आप को रखे आगे बंगाल में राजनितिक दलों से चर्चा के बाद मुख्य चुनाव आयुक्त बोले सभी दलों ने चुनाव में बड़ी संख्या में सेंट्रल फोर्स की तैनाती और पूलिंग बूत पर वीडियोग्राफिक की मांग की है किसानों के साथ सरकार की 11 दौर की बैठक जारी है किसानों ने सरकार के कानुनों को धेर साल तक टालने का प्रस्ताव खारिच कर दिया है वारा नसी में कोरोना वैक्सीन लगवाने वाले मेडिकल स्टाफ के साथ पियम मोदी ने समबात किया मोधी बोले वैक्सीन पूरी तरह सुरक्षित है अफवाहों से बचने की जरूरत है कोरोना पर पीम मोधी की वैक्सीन मैतरी वाली कूटनी आज मौरिशस और शिशल्स 50,000 वैक्सीन की डोस भेजी गई है अस्ट्रेलिया में कंगारूओं को हरा कर लोटी टीम इंडिया को पीम मोधी ने फिर सरहा मोधी बोले बुलंद होसलों के साथ खिलाडियों ने इतिहास रच दिया बोले टीम इंडिया ने युवाओं को लाइफ लेसन दिया है अध्यक्षपत के बवाल के बीच आज कॉंग्रेस वरकिंग कमेंटी की बैठक हुई मई में हो सकते हैं कॉंग्रेस अध्यक्षपत के चुनाव बैठक में सोनिया राहूल प्रियंक का समेथ सभी बड़े नेता शामिल हुए CWC की बैठक में सोनिया गांधी का सरकार पर बड़ा हमला बोली किसानों के मुद्धे पर सरकार ने अमान वियता दिखाई है WhatsApp, चैट, लिक मामले पर भी सरकार को खेरा बिहार में नितीश सरकार के फर्मान पर घमासा बिहार के नेताओं और अफसरों के खिलाफ सोशल मीडिया पर आपति जिनक बयान देने पर कारवाई होगी तेजस्वी बोले मुझे गिरिफतार करके दिखाई सरकार तांडव के बाद अब वेब सिरीज मिर्जा पुर पर भी घमासार जांच के लिए मुंबई पहुंची यूपी पुलिस की मुंबई पुलिस से भिढनत हुई अबिनेता फरहान अक्तर के घर के बाहर हाई वोल्टर्स ड्रामा हुआ एंसीवी का अंतर रास्ट्री ड्रक्स मॉड्यूल पर बड़ा खुलासा पाकिस्तान और श्रिलंका से समुदरी रास्ते से आतिती ड्रक्स एक हजार करोड की ड्रक्स बरामत हुई दो दिन के लखनव दोरे पर पहुंचे जेपी नड़ा ने बूथ लेवल के कारकरताओं से बैठा की नड़ा बोले बीजेपी ही सिर्फ ऐसी पार्टी है जिसमें आम आदमी पीम और सीम बन सकता है चारा घोटाले केस में सजा काट रहे लालू यादव की तबियत बिगडी डॉक्टरों के मुताबिक लालू को निमोनिया हुआ है फिलहाल हालत इस्थिर है करनाठा के शिव मोगा में माइनिंग के लिए जा रहे विसफोटक से भरे ट्रक में धमाका हुआ आठ की मौत हुई धमाके के बाद लोगों को भूकंप जैसे जटके महसूस हुए जम्मू के बटिंडी इलाके में बड़ा बावाल अवैद निर्माट गिराने के पुलिस के साथ लोग भिड़ गए लोगों ने सडक पर उतर कर जम कर हंगामा किया चार दिन बाद यूपी पुलिस ने गोंडा से अगवा मेडिकल चात्र को छुडाया हनी ट्रैप में फसाने की साजिश का खुलासा आरोपियों ने सतर लाख रुपय की फिरोती मांगी दी दो मेडिकल स्टूडेंट समेथ तीन लोग गरिफतार हुए बिहार के रोतास में बड़ा हाथसा अतिकरमर हटाने के दौरान चार मंजिला इमारत भरवरा कर गिर गई हाथसे में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है उत्तर भारत में फिर भड़ी ठंड दिल्ली यूपी समेथ कई लाकों में घना को रचाया दिल्ली में आज 60 डिगरी तक गिरा ताप मान कल 50 हजार का जादूई आकड़ा चूने के बाद आज बाजार में बड़ी गिरावट सेंसेक्स 589 अंक की गिरा निफ्टी में भी गिरावट धर्श की गई अब को रखे आगे झाल